Hello dear students, today I will discuss about signs related with dermatological disorders. Okay, तो आज मैं जो है साइंस, बहुत सारे साइन ऐसे होते हैं जो Dermatological Disorders में भी देखने को मिलते हैं। तो स्किन के केसेस में जब आपके पास कोई पेशेंट आता है तो मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को सजेस्ट करती हूँ, एडवाइस करती हूँ कि कोई भी अगर पेशेंट आ रहा है, अगर स्किन डिजीज़ से रिलेटेड है, तो कभी भी आप उसको जो है डायरेक्टली टच मत करिए, क्योंकि बहुत सारे Dermatological Disorders ऐसे भी होते हैं जो कंटेजियस होते हैं। तो अगर आप उनको टच करते हैं, सपोज़ कि अगर पेशेंट जो है स्केबीज़ से सफ़र कर रहे हैं, तो आपको जो है स्केबीज़ होने के चांसेस हैं। इसलिए कोई भी स्किन डिजीज़ से रिलेटेड पेशेंट आता है तो उसे डायरेक्ट टच नहीं करना। इस बात को आप सबसे पहले अच्छे से अपने माइंड में बैठा लीजिए, ठीक है। उसके अलावा दूसरा, बहुत सारी ऐसे स्किन डिजीज़ होती हैं जो सिर्फ देखने से, उसके अपीयरेंस से हमें पता चलता है कि ये कौन सी डिजीज़ हो सकती है। और बहुत से ऐसी स्किन डिजीज़ हैं जो बहुत रिजेंबल करती हैं, जिनका डायग्नोसिस करना इतना आसान नहीं होता है। फिर भी अगर हमें कुछ साइंस पता हों तो उनके बेस पर हम डायग्नोसिस कर सकते हैं। तो इसलिए आज मैं कुछ साइंस के बारे में डिस्कस करना चाहूँगी जो हो सकता है कि आपके क्लिनिक में जो है हेल्पफुल हों। और ऑब्वियसली जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन फ़ाइट करना चाहते हैं उनके लिए ये स्लाइड्स में जो है पका पकाया भोजन रेडी है। तो मैं उनसे कहूँगी कि वो लोग जो है उनके नोट्स बना सकते हैं, उनके लिए भी जो है काफ़ी हेल्पफुल होगा जो लोग कंपटीशन फ़ाइट करना चाहते हैं। और जो क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। Introduction. Skin disorders are very frequently and commonly occurring disorders which may appear in the form of a simple rash to a troublesome ulceration, tumor, etc. तो स्किन डिसऑर्डर्स जो होते हैं वो बहुत फ्रिक्वेंट होते हैं। हर कोई जो है, हम में से हर कोई किसी ना किसी प्रॉब्लम से सफ़र करता है, स्किन प्रॉब्लम से, चाहे वो माइन्यूट सा रैश ही क्यों ना हो या फिर बड़ा सा ट्यूमर के फॉर्म में ही क्यों ना हो। मैक्यूल हुआ होगा किसी को, कभी पैप्यूल, किसी को कभी पस्ट्यूल, कभी नोड्यूल, कभी ट्यूमर, कुछ ना कुछ तो हुआ होगा। It is usually wise to have a look at the lesion first to avoid unnecessary and irrelevant questions to the patient. जब आपके पास पेशेंट आता है तो उससे हमें जो है पहले क्वेश्चंस पुटअप करने के बजाय, अगर स्किन डिजीज़ से रिलेटेड पेशेंट है तो हमें उससे पहले क्वेश्चंस पुटअप करने के बजाय उसके जो भी लेसन्स हैं उनको हमें ऑब्ज़र्व करना है, उनको ध्यान से देखना है, और जहाँ पर आपको ज़रूरत हो वहाँ पर आप लेंस का भी यूज़ कर सकते हैं।
ठीक है। Depending upon the type of lesions and probable diagnosis, further details may be enquired and noted. जब आपने उसका लेसन्स का अपीयरेंस देखा, with the help of lens देखा, टॉर्च की हेल्प से देखा, उसके बाद आपके मन में कुछ क्वेश्चंस आएंगे, तो उसके बेस पर आप आगे जो है उससे क्वेश्चंस पुटअप कर सकते हैं। हो सकता है कि उन लेसन्स को देख करके आपके मन में कुछ ना कुछ प्रोबेबल डायग्नोसिस और प्रोविजनल डायग्नोसिस फॉर्म हो गया होगा। अब उसे कंफर्म करने के लिए आप क्वेश्चंस पुटअप कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेशन करवा सकते हैं। ठीक है। Sometimes the diagnosis of dermatological disorders become difficult. In such conditions, clinical signs can be helpful to confirm the diagnosis. यही पॉइंट मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुकी हूँ कि बहुत बार ऐसा होता है कि Dermatological disorders को जो है डायग्नोस करना मुश्किल होता है, लेकिन अगर हमें कुछ साइंस के बारे में पता है तो उन साइंस की हेल्प की थ्रू हम जो है डायग्नोसिस भी कर सकते हैं। So it is essential to have knowledge of these signs in learning skin disorders. इसलिए स्किन डिसऑर्डर्स को अगर आपको लर्न करना है तो आपको साइंस को भी लर्न करना होगा। इन्हीं साइंस के बारे में जो है आगे स्लाइड्स में डिटेल में बताऊंगी। तो सबसे पहला साइन है antenna sign. Antenna sign क्या है? It is seen in keratosis pilaris in which individual follicles show a long strand of keratin glinting when examined in tangentially incident light. तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि केराटोपिलरिस क्या है। केराटोपिलरिस, पिलर सभी को पता है। केराटो किससे रिलेटेड है? Keratin protein. तो इसका मतलब ये है कि कोई भी स्किन की मतलब ऐसी प्रॉब्लम जहाँ पर मतलब हेयर फॉलिकल्स होते हैं उसके सराउंडिंग्स में, वहाँ पर हेयर फॉलिकल्स, हेयर रूट में जो है केराटिन का प्रोडक्शन होता है। तो नॉर्मल से ज़्यादा जब ओवर प्रोडक्शन, नॉर्मल से ज़्यादा या फिर ओवर प्रोडक्शन हो रहा है केराटिन का, तो उसकी वजह से जो आपका हेयर फॉलिकल है वो प्लग्ड हो जाता है। तो प्लग्ड होने की वजह से वहाँ पर बम्प्स की तरह अपीयरेंस होगा, जैसे गूज बम्प्स हो जाते हैं वैसा इसमें अपीयरेंस होता है। लेकिन गूज बम्प्स के लिए कुछ कंडीशंस होती हैं कि गूज बम्प्स कब डेवलप होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, गूज बम्प्स की तरह अपीयरेंस है, ये जो है ऑल टाइम ऑलवेज प्रेजेंट रहेगा। गूज बम्प्स जो है ऑलवेज प्रेजेंट नहीं रहता, यहाँ पर कुछ सर्टेन कंडीशंस के बाद ही गूज बम्प्स अपीयर होते हैं। तो इसमें जो है बम्प्स लाइक अपीयरेंस होता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि हेयर फॉलिकल्स जो होती हैं वो प्लग्ड हो जाती हैं, उसकी वजह से उसका जो अपीयरेंस होता है उसको हम बोलते हैं केराटोपिलरिस।
आप लोगों ने देखा होगा जैसे चिकन होता है, चिकन के अगर फेदर को रिमूव कर दें, उसके जो हेयरी वाला पोर्शन होता है इसको जब रिमूव कर दिया जाता है, उसके बाद जो इसकी स्किन का अपीयरेंस होता है सेम वो ही अपीयरेंस इसमें होता है केराटोपिलरिस में, इसलिए इसको जो है चिकन स्किन भी बोला जाता है। ठीक है, तो केराटोपिलरिस के लिए क्या कंडीशन रिस्पॉन्सिबल है कि इसमें जो है एक्सेसिव प्रोडक्शन हो रहा है प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन है वो? केराटिन। केराटिन का प्रोडक्शन हो रहा है जो हेयर फॉलिकल को ब्लॉक कर रहा है, उसकी वजह से इसमें जो है बम्प लाइक अपीयरेंस हो रहा है। तो antenna sign क्या है? antenna sign क्या है? जब आप साइड से देखते हो, लाइट साइड लाइट आपने डाला और साइड व्यू से आप जब देख रहे हो तो उसमें एंटीना कैसा होता है? एंटीना खड़ा हुआ होता है। सभी ने एंटीना देखा है, पुराने ज़माने में जो एंटीना लगे रहते थे, जो भी इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं उनमें एंटीना प्रेजेंट होते हैं। तो इसी तरह का आप इस पिक में अगर ध्यान से देखोगे तो आपको सिंगल एंटीना इसमें नज़र आएगा। तो ये है antenna sign. तो antenna sign किस में देखने को मिलता है? केराटोसिस पिलारिस। ठीक है, गॉट it. Second है asboe hansen sign और bullae spread sign. तो bullae spread sign किस में देखने को मिलता है? It is seen in pemphigus vulgaris and sometimes in bullous pemphigoid. Extension of blister in the direction of opposite to side of pressure. On pressure edge sharp in pemphigus and edge round in bullous pemphigoid. तो in short asboe hansen sign जो है किस में देखने को मिल रहा है? पैम्फिगस में। ठीक है, तो पैम्फिगस है क्या? ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। ठीक है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है और इसमें क्या होता है? बुल्ला। मैंने जो है पहले आप लोगों को वीडियो शेयर की थी प्राइमरी लीजन्स ऑफ स्किन, तो उसमें बुल्ला वेसाइकल टर्म्स आई थी। तो बुल्ला वेसाइकल जो है किसके टाइप्स हैं? ब्लिस्टर्स के टाइप हैं। तो वेसाइकल छोटा होता है और बुल्ला बड़ा बड़ा होता है। तो मैंने आपको बताया था कि वेसाइकल का बड़ा भाई बुल्ला, तो बुल्ला जो है इस कंडीशंस में प्रेजेंट होते हैं पैम्फिगस में। तो इसमें जो है पस्ट्यूल्स, पैम्फिक्स मीन्स पस्ट्यूल्स, तो इसमें पस्ट्यूल्स और बुल्लास प्रेजेंट होते हैं और ये जो है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्या है ये सभी को पता है कि बॉडी अपने ही अगेंस्ट में एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करती है। बॉडी की जो कुछ सेल्स होती हैं वो अपने ही अगेंस्ट में जो है एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करती हैं। तो ये जो है एक तरह से ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। तो asboe hansen sign और bullae spread sign जो है ये आपको किस में देखने को मिल रहा है? ये पैम्फिगस वल्गैरिस में और बुल्लस पैम्फिगॉइड में देखने को मिलता है। तो इसमें क्या होता है कि जो भी आपका बुल्ला फॉर्म हुआ है, बुल्ला का अगर आप एक साइड प्रेस करते हो तो उसका एक्सटेंशन होता है अदर अपोजिट डायरेक्शन में, जहाँ आपने प्रेस किया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो है उसका एक्सटेंशन हो रहा है, तो इसको बोलते हैं asboe hansen sign. एक होता है Nikolsky sign, Nikolsky sign, NIKOLSKY' sign. Nikolsky sign के बारे में भी मैं पहले बता चुकी हूँ। स्टीवेंस जॉनसन सिंड्रोम बताया था, एक वीडियो ऑलरेडी मैंने शेयर किया है स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम के बारे में। स्टीवेंस जॉनसन सिंड्रोम में और TEN toxic epidermal necrolysis, इसमें मैंने बताया था कि निकोल्स्की साइन जो है पॉजिटिव होता है। तो निकोल्स्की साइन क्या होता है, जो भी स्किन लीजन्स हैं उसको अगर आप टच करते हो, ज़रा सा रब करते हो, तो जो उसकी टॉप लेयर्स होती हैं वो बॉटम लेयर्स से सेपरेट हो जाती हैं, उनका एक्सफोलिएशन हो जाता है, तो इसको बोलते हैं निकोल्स्की साइन। ठीक है, तो निकोल्स्की साइन आपको किस में देखने को मिल रहा है? Stevens Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis. ठीक है, और asboe hansen sign और bullae spread sign ये आपको देखने को मिल रहा है किसमें? पेम्फिगस वल्गैरिस और बुल्लस पेम्फिगॉइड। इससे मुझे एक और चीज़ याद आया, वल्गैरिस। मैं हमेशा क्लास में बताते रहती हूँ कि वल्गैरिस टर्म जहाँ भी यूज़ होता है it means it is most frequently present. जो इसका मोस्ट कॉमन फॉर्म है, मोस्ट फ्रिक्वेंटली प्रेजेंट होता है, उसको बोलते हैं वल्गैरिस। ठीक है, क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट साइन है auspitz sign. Auspitz sign बहुत बार मैंने इसका जिक्र किया है। यूजुअली ये जो है आपका psoriasis में देखा जाता है, psoriasis में ये प्रेजेंट रहता है। तो इसमें क्या होता है, most commonly seen in psoriasis, pin point bleeding on grattage of affected areas. क्या होता है, जब आप स्क्रैच करते हो with the help of slide, direct हाथ से स्क्रैच नहीं करना, इस बात को हमेशा ध्यान में रखें। आप स्लाइड से जो है इसको स्क्रैच करते हो तो वहाँ पर जो है आपको पिन पॉइंट ब्लीडिंग एरियाज़ दिखते हैं, जैसे कि आपको पिक में दिख रहा है। तो ये आपका कहलाता है auspitz sign पॉजिटिव। तो psoriasis के अलावा और कौन सी डिजीज़ हैं जिनमें auspitz sign पॉजिटिव हो सकता है? तो इसके अलावा है आपका डेरियस डिजीज़ और एक्टिनिक केरेटोसिस। डेरियस डिजीज़ और एक्टिनिक केरेटोसिस के बारे में आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। auspitz sign हो गया। अब नेक्स्ट साइन है breakfast lunch and dinner sign. ये सुनने में कितना इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो ब्रेकफास्ट लंच डिनर साइन क्या होता है? बेड बग सभी को पता है, खटमल, ठीक है।
तो खटमल जब काटता है, इसके जो लेसन्स होते हैं तो वो आपके लीनियर फॉर्म में होते हैं। लीनियर फॉर्म में इस तरह के होते हैं, उसको देख के आपको ऐसा लगेगा कि जैसे पहले ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट करने के बाद लंच किया है, लंच करने के बाद इसने डिनर किया है। तो आपको जो है ग्रुप के फॉर्म में जो है 3 to 5 blood meals present होंगे। तो इसलिए जो है इसको ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर और breakfast, lunch and supper sign बोला जाता है। ये समझ में आ गया कि इसको ऐसा क्यों बोल रहे हैं। जब आप इसके लेसन्स देखेंगे तो ये लीनियर के फॉर्म में होंगे और 3 से 5 के उसमें होंगे, 3 से 5 के ग्रुप में होंगे। तो इनको देख के ऐसा लगेगा कि जैसे बेड बग ने पहले जो है ब्रेकफास्ट किया, उसके बाद लंच किया, लंच के बाद डिनर किया, तो इसलिए इसका नाम जो है ब्रेकफास्ट लंच डिनर साइन है। ठीक है। नेक्स्ट है carpet track sign. It is seen in lupus erythematosus. Lupus erythematosus जो है 2 टाइप्स का होता है, DLE, SLE। DLE means discoid lupus erythematosus, SLE means systematic lupus erythematosus. तो जो डिस्कॉइड होता है वो लोकलाइज्ड फॉर्म होता है, सिस्टमिक मीन्स होल बॉडी का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। तो इसमें क्या होता है कि ये आपका जो है SLE DLE में देखने को मिल रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है कि जो भी अफेक्टेड एरिया है, जहाँ भी लेसन्स हैं, वहाँ जब आप रिमूव करते हो स्केल्स को, तो उसका जो अपीयरेंस होता है वो कारपेट सभी ने देखा हुआ है, तो कार्पेट टैक अपीयरेंस और कैट्स टंग अपीयरेंस होता है। कैट की टंग देखिए, जिन लोगों का अगर ध्यान नहीं है कि कैट की टंग कैसी होती है वो एक बार गूगल में इसको चेक कर सकते हैं। तो कैट की टंग अगर वो देखेंगे तो उन्हें क्लियरली समझ में आ जाएगा कि इसके लेसन्स जो हैं कैसे देखने को मिलते हैं जब स्केल्स को रिमूव किया जाता है। तो इसलिए इसका नाम जो है कार्पेट टैग साइन और कैट्स टंग साइन या फिर लैंग्वेज ड्यू चेट बोलते हैं। ये जो है एक कुकीज़ होती है फ्रेंच कैट, जो फ्रेंच कैट टंग की अपीयरेंस की कुकीज़ होती है, इसलिए इस साइन का नाम जो है कार्पेट टैग साइन रखा गया है, क्योंकि इनका अपीयरेंस जो है वो कैट्स टंग से मैच करता है या फिर कार्पेट टैग से मैच करता है या फिर जो कुकीज़ होती हैं फ्रेंच कैट कुकीज़ उनसे मैच करता है, इसलिए इसका नाम जो है कार्पेट टैग साइन रखा है। तो ये जो है आपका SLE और DLE में प्रेजेंट होता है। ठीक है, गॉट it. Next sign है coudability sign. तो coudability sign जो है किस कंडीशन में देखने को मिलता है? ये आपका एलोपेशिया एरियाटा में देखने को मिलता है। एलोपेशिया सभी को पता है, हेयर लॉस, एरियाटा बोला है तो एरिया के फॉर्म में जो है हेयर लॉस हो रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है coudability sign में कि हेयर के जो प्रॉक्सिमल एंड है, प्रॉक्सिमल एंड मीन्स जो मतलब टुवर्ड्स the scalp, scalp की तरफ का जो हेयर का पोर्शन है वहाँ पर कुछ हेयर्स जो होते हैं वो टेपर्ड हो जाते हैं, टेपर्ड हो जाते हैं, कुछ मुड़े हुए से होते हैं। तो क्या होता है कि अगर इन हेयर्स को जो है इनवर्डली अगर पुश किया जाता है तो ये ईजिली जो है किंक हो जाते हैं, ईजिली बैंड हो जाते हैं। अगर आप देखें रेड एरो जहाँ जहाँ पर लगे हैं वहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये जो है थोड़े से प्रॉक्सिमल साइड पे स्कैल्प की तरफ में जो है मुड़े हुए हैं, तो इसको बोलते हैं coudability sign. तो ये आपको मिलता है एलोपेशिया एरियाटा में, ठीक है। नेक्स्ट साइन है crowes sign. Crowes sign जो है किस में देखने को मिल रहा है? न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस में देखने को मिल रहा है। इसमें क्या होता है, एक्सिलरी रीजन में या फिर इंग्वाइनल रीजन में जो है फ्रेकलिंग देखने को मिल रही है। फ्रेकल्स क्या होते हैं, मैंने मैक्यूल्स जब पढ़ाया था तो बताया था कि मैक्यूल्स का एग्जाम्पल फ्रेकल्स है। तो फ्रेकल्स में क्या हो रहा है, हाइपर पिगमेंटेड मैक्यूल्स प्रेजेंट है, इसमें हाइपर पिगमेंटेड मैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं या फिर क्लस्टर ऑफ पिगमेंटेड सेल्स भी बोल सकते हैं, cluster of pigmented cells present होते हैं। तो अगर आप इसके एक्सिलरी रीजन में देखोगे तो इसके एक्सिलरी रीजन में आपको बहुत सारे जो है क्लस्टर्स के फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं, तो इसको बोलते हैं crowes sign. ये न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस के केस में प्रेजेंट होता है। ये यूजुअली बाय बर्थ प्रेजेंट होता है। और इसमें होता है क्या है, एक तरह से ये जो है बिनाइन ट्यूमर्स होते हैं। इसमें जो है क्या होता है, इसमें ट्यूमर्स फॉर्म होता है नर्वस टिश्यूज़ में। तो जहाँ जहाँ नर्वस सिस्टम है वहाँ पर ये कहीं भी डेवलप हो सकता है। तो न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस के केस में आपको जो है crowes sign देखने को मिल रहा है। crowes sign का मतलब होता है कि एक्सिलरी और इंग्वाइनल फ्रेकलिंग देखने को मिल रही है। तो फ्रेकलिंग क्या होता है ये सबको क्लियर हो गया, ठीक है। Other signs will be discussed in other videos, ठीक है। अब इन्हें अच्छे से पढ़ो, समझो। जिन्हें नोट्स बनाने हैं वो नोट्स बना सकते हैं। और हमेशा ध्यान में रखो कि क्लिनिक में पेशेंट आ रहे हैं तो हमें किस तरह से पेशेंट को ट्रीट करना है, ठीक है। चलो बाय बाय।